जय माता दी ऑल। और रिजल्ट वाला दिन हमेशा की तरह मिक्स्ड फीलिंग्स वाला। और बस एक चीज़ बोलूँगा आज इस वीडियो सेशन में सबसे पहले मेरे लिए दोनों स्टूडेंट इंपॉर्टेंट हैं, जिनका पॉजिटिव रिजल्ट आया वो भी, जिनका नेगेटिव रिजल्ट आया वो भी। और आज आपको बहुत सारी मार्कशीट्स दिखाने वाला हूँ, जब मा-, मार्क्स की बारिश होती है वो भी दिखाने वाला हूँ। लेकिन सबसे पहले कहूँगा congratulations to all those who have passed executive program. एक ग्रुप कोई पास हो गया है, एक टांग अटक गई है। एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम के बहुत ग्रुप्स पास हो गए हैं, अब कमर तक अटक गए हैं। सर दिल बलियों बलियों चल रहा है, प्रोफेशनल प्रोग्राम में आ गए हैं। Congratulations, welcome to the professional program. Sir professional program का कोई एक ग्रुप या दो ग्रुप पास हो गया, एक कॉन्फिडेंस आ गया कि हम प्रोफेशनल प्रोग्राम का भी ग्रुप फोड़ सकते हैं, पास कर सकते हैं। सर प्रोफेशनल प्रोग्राम के ऑल थ्री ग्रुप्स पास हो गए हैं, बस अब नाम के आगे सीएस लिखने का मन करता है। और सर हम तो सीएस क्वालिफाई हो गए हैं, हालाँकि अभी ट्रेनिंग चल रही है ट्वेंटी वन मंथ्स की, लेकिन हम अपने आप को अभी से दिल से सीएस मांग रहे, मान रहे हैं। इंस्टीट्यूट मना करता है कि अभी नाम के आगे मत लिखो सीएस, लेकिन हम तो लिख देते हैं। वेल, और प्रिजी-, मतलब प्रीफिक्स लगाकर हम तो दिल को खुशी दे देते हैं कि हम सीएस बन गए, बाकी ट्रेनिंग तो इक्कीस महीने में धीरे-धीरे खत्म हो ही जाएगी। So well I say big congratulations to all of you जिनका पॉजिटिव रिजल्ट आया है। उनकी फैमिली को बहुत बहुत मुबारकबाद और उनको भी बहुत मुबारकबाद, आपके मम्मी को, पापा को, सबको मुबारकबाद। और मुझे अच्छा लगता है कि मैं आपकी ज़िंदगी में थोड़ा कंट्रीब्यूशन दे सका, मेरी नॉलेज का थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन आपकी ज़िंदगी में है, तो I just feel good that I am part of your journey of success. मेरे इतने स्टूडेंट्स ने प्यार भरे मैसेज दिए हैं ना, प्यार की बारिश हुई है। मेरे लिए तो मैं कहूँगा पच्चीस फरवरी पच्चीस अगस्त ऐसा लगता है कि मेरा हैप्पी बर्थडे है। और इतने स्टूडेंट्स प्यार की बारिश करते हैं तो ऐसा लगता है बस ये, यही वो दिन है जिनके लिए मैं जीता हूँ। मेरी प्रेयर्स में मेरे बच्चे रहते हैं जिनके लिए मैं हमेशा प्रे करता हूँ कि उनकी ज़िंदगी अच्छी बने, इंडिया के टॉप वन हंड्रेड, टॉप टू हंड्रेड कंपनीज में जॉब करें, टॉप टॉप टेन लॉ फर्म्स में पहुँचे, बिग फोर सी ए फर्म्स में या बिगेस्ट प्रैक्टिसिंग सी एस फर्म्स में पहुँचे और ज़िंदगी में प्रोफेशनल लाइफ में सक्सेसफुल हों, all over India spread out हो जाते हैं। और मेरे स्टूडेंट्स तो ऑल ओवर इंडिया हैं यार, प्रोफेशनली काम कर रहे हैं, तो I really feel happy. But on the other hand I say my heart goes out to those जिनका आज नेगेटिव रिजल्ट आया है। और कई बार मैं कहूँगा ऐसा भी, मैं कहूँगा अब दो, दो चीज़ें हैं, आपने बहुत हार्ड वर्क किया, आपने बहुत हार्ड वर्क किया लेकिन रिजल्ट नेगेटिव आ गया, और for due to some reasons beyond your control, family problems और पर्सनल हेल्थ इश्यूज और समथिंग। और कुछ नालायक बच्चे हैं जिन्होंने, जिनको मालूम है उन्होंने अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दिया, उन्होंने अपना सिक्सटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट दिया, उन्होंने अपना एटी परसेंट दिया, लेकिन उन्होंने अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दिया, वो भी, वो भी बच्चे हैं और, अ, उस वजह से रिजल्ट नेगेटिव आया है। तो मैं कहूँगा सबके लिए एक, एक सिंगल एडवाइस है, बाउंस बैक। ज़िंदगी में सौ बार गिरो लेकिन फिर एक सौ एकवीं बार खड़े होना है। It doesn't matter you have Fallen down a hundred times but you have to bounce back every single time. वो एक बार एक्स्ट्रा, वन टाइम एक्स्ट्रा, हाँ, सौ बार गिरे हैं तो एक सौ एकवीं बार खड़े होना है। यही ज़िंदगी का असूल है, वही सक्सेसफुल होता है। चंद्रयान टू जब फेल हुआ था 2019 में और उस चंद्रयान टू की टांग टूट गई थी चंद्रमा पे पहुंचकर, अगर उसके बाद अगर हाथ हाथ पे हाथ रखकर साइंटिस्ट बैठ जाते तो चंद्रयान थ्री पहुंचता नहीं। चंद्रयान थ्री सक्सेसफुल हुआ और कैसे चंद्रयान टू में जो गड़बड़ियां हुई थी, जो मिस्टेक्स हुई थी, उनको रेक्टिफाई किया चंद्रयान थ्री के टाइम पे। तो साइंटिस्ट ने माना कि हमसे गलतियां हुई थी, 600 करोड़ रुपए खराब हुआ उस वक्त चंद्रयान टू के टाइम पे 2019 में। चार साल लगे चंद्रयान थ्री लॉन्च करने में, सक्सेसफुली कर लिया ना लॉन्च, हो गया ना सक्सेसफुल चंद्रयान थ्री। सारी जो पुरानी कमियां थी, वेल जो मिस्टेक्स थी, उनको हटाया, उनसे सीखा, learning from the old mistakes. चार साल फिर सारे साइंटिस्ट की टीम लगी, 600 करोड़ रुपए दोबारा खर्च हुए, लेकिन फाइनली सक्सेसफुल हो गए ना। तो बाउंस बैक यही जिंदगी का असूल है यार। मतलब वो इतने बड़े बड़े साइंटिस्ट की, इतने सारे साइंटिस्ट की टीम अगर फेल हो सकती है ना, एक अकेला इंसान भी फेल हो सकता है। और मैं तो कहूँगा कि इंसान को फेल कहना ही नहीं चाहिए, इंसान फेलियर नहीं होता यार, एक RESULT पॉजिटिव या नेगेटिव होता है बस, इंसान थोड़ा ना फेलियर होता है। हमारी ज़िंदगी में नेगेटिव RESULT भी आते हैं, हमारी ज़िंदगी में पॉजिटिव RESULT भी आते हैं। That is a part of our journey. अगर लास्ट में RESULT पॉजिटिव है, चंद्रयान थ्री सक्सेसफुल है, तो हो गए ना सक्सेसफुल। तो जो पहले वाला नेगेटिव RESULT था Chandrayaan two, that is just the part of the journey कि उस वहाँ जो मिस्टेक्स हुई उनसे सीखा, चंद्रयान थ्री को सक्सेसफुल बनाया। यही काम आपको भी अपनी लाइफ में करना है, मिस्टेक से सीखना है, उनको हटाना है, मिस्टेक्स को ओवरकम करना है, वो मिस्टेक्स रिपीट नहीं करनी। अपनी मिस्टेक्स की लिस्ट बनाओ, क्या-क्या है, इस वीडियो के नीचे लिखो। और एक चीज़ ज़रूर लिखो इस वीडियो के नीचे कि आपका सबसे बड़ा दुश्मन कौन है, जो आपकी सफलता का दुश्मन है, जो आपके फेलियर के लिए रिस्पॉन्सिबल है, जो नेगेटिव RESULT के लिए रिस्पॉन्सिबल है। Who is that fellow, who is responsible for your, आपका सबसे बड़ा दुश्मन, सबसे बड़ा एनिमी कौन है, ये आपको मेंशन करना है। और लिस्ट ऑफ फेलियर्स, जो आपको लगता है आपकी कमियां थी, वो भी इस वीडियो के नीचे मेंशन कर देना कि आपकी कहां पर कमी थी जिसकी वजह से नेगेटिव RESULT आया, और आप उन कमियों को हटाओगे, बाउंस बैक करोगे, आने वाले 110 दिन में बहुत बढ़िया रिवीजन शेड्यूल पे काम करेंगे। और do remember, winners never quit, quitters never win. Four mantras of life मैं हमेशा बोलता रहता हूँ, आज भी बोल रहा हूँ। सबसे पहले बड़े सपने देखो, नंबर वन। नंबर टू, बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करना है डेली बेसिस पे कंसिस्टेंटली। नंबर थ्री, अपने कंफर्ट जोन के बाहर रहकर मेहनत करनी है, लॉन्ग टर्म मेहनत करनी है अपने कंफर्ट जोन के बाहर, जब तक आप सक्सेसफुल नहीं हो जाते। कंफर्ट जोन में रहकर कभी कोई सक्सेसफुल नहीं होता। कंफर्ट जोन के बाहर निकलना पड़ता है, पेन लेनी पड़ती है तो सक्सेस मिलती है, अदरवाइज सक्सेस नहीं मिलती। बहुत सारे सेक्रीफाइस करने पड़ते हैं तो सक्सेस मिलती है। And number four, I say सारी ज़िंदगी नॉलेज गेन करने की कसम खा लो कि डिग्री मिलने के बाद भी नॉलेज गेन करेंगे। और एक लाइन मैंने पिछले दिनों में भी बोली थी, मैं रिपीट कर रहा हूँ, वैसे तो कोशिश ये करो कि जिससे मोहब्बत की है उससे शादी हो जाए, जिससे मोहब्बत की है उससे शादी हो जाए, लेकिन अगर मान लो जिससे मोहब्बत की है उससे शादी नहीं होती तो अब जिससे शादी हो चुकी है उसी से मोहब्बत कर लो। अब सी एस कोर्स में आ चुके हो तो कंपनी लॉ से मोहब्बत कर लो, बेरेक्ट से मोहब्बत कर लो, और यार मोहब्बत शुरू कर दो। डिवोर्स तो नहीं लेना है ना, छोड़ना तो नहीं है ना कि छोड़ देते हैं, सी एस में फेल हो गए तो छोड़ देते हैं। एक दो बच्चों का वो मैसेज भी आया कि सर छोड़ देते हैं, तो मैं कहूँगा इसको छोड़कर अगर कुछ दूसरा करोगे उसमें नेगेटिव रिजल्ट आएगा, फिर उसको छोड़ देना, फिर उसको भी छोड़ देना, और फिर कुछ तीसरा करोगे उसमें नेगेटिव रिजल्ट आएगा, उसको भी छोड़ देना। सारी ज़िंदगी छोड़ते रहना, पकड़ में कुछ आएगा नहीं, लाइफ में कहीं पहुँचेंगे नहीं, सक्सेस कहीं जो हायर लेवल सक्सेस अचीव करनी है वो करेंगे नहीं। ये जो प्रोफेशनल एग्जाम्स हैं ये तो हमारा टेस्ट है कि हमें इन सब हर्डल्स को पार करके ऊपर जाना है और हमें माउंट एवरेस्ट पे पहुंचना है। सो फॉलो दोज फोर मंत्रास। बाकी डिसीजन आज ज़रूर ले लो कि अभी क्या करने वाले हो आप दिसंबर में, और आज या कल बस, और मैं आपकी हेल्प करने वाला हूँ इसमें डिसीजन मेकिंग में। दिसंबर में क्या करना है आपको, वेल एक ग्रुप रिपीट करना है जो अभी किया था उसी में 80% 90% कॉन्फिडेंस है, या फिर नहीं पहले वाले में कॉन्फिडेंस नहीं है, नए वाले में जाना है। ये मैं आपकी मदद करने वाला हूँ। 110 दिन का रिवीजन शेड्यूल क्या करेंगे, शॉर्टकट रिवीजन जहाँ सिर्फ 25% कोर्स करवाया जाता है उसी पे भरोसा करना है, या नहीं ज़्यादा डिटेल में 110 दिन का बढ़िया सा शेड्यूल बनाकर रिवीजन करनी है। Will be talking about that. और कुछ स्टूडेंट्स ने ये भी पूछा कि सर स्विच ओवर के बारे में बता दो। व्हाट्सएप पे मेरे पास 2-3 दिन से मैसेज पहले ही आ रहे हैं, रिजल्ट तो बाद में आएगा, पहले से पूछ रहे हैं सर रिवीजन सेशंस का क्या रहेगा, अपडेट्स और अमेंडमेंट्स का क्या रहेगा, राइटिंग प्रैक्टिस कैसे करें और प्रेजेंटेशन कैसे इंप्रूव करें, सर डिस्काउंट ऑफर कोई लेकर आ रहे हो दिसंबर के लिए, बता दूंगा यार वो सारी बातें। अभी क्या शेयर करना चाहता हूँ आपके साथ वो, वो ज़रा आप ध्यान से देखो आप यहाँ पर, what I really wish to share with you. We got one all India rank over here and I really salute the efforts of the girl जिसने इतनी मेहनत की होगी ऑल इंडिया रैंक तक पहुंचने के लिए। फ्लूक नहीं है यार, किस्मत से नहीं आती है, बहुत मेहनत से आती है। और लेकिन उसके अलावा मैं कहूँगा वो लोग भी हैं जिनके ऑल इंडिया रैंक नहीं है, मार्क्स बहुत अच्छे हैं, corporate restructuring professional program my student got that 73 marks and then I will say किसी के 64 भी आए हैं, यहाँ पर 61 भी आए हैं। लेकिन मुझे तो मैं कहूँगा वो मार्कशीट्स भी बहुत प्यारी हैं जहाँ एग्जैक्ट बॉर्डर लाइन पे पास हैं, 50% मार्क्स लेकर पास हुए हैं। ऐसा लगता है यार गार्डन गार्डन हो गया दिल, सर 400 में से 200 आए हैं, या एक पेपर एग्जाम था 300 में से 150 आए हैं या उसके आसपास आए हैं। तो मैं कहूँगा मुझे तो वो मार्कशीट्स भी बहुत पसंद है। And I will show you over here कि यार ऐसी वाली मार्कशीट्स भी होती हैं। देखो ये देखो, 3 पेपर एक एग्जाम था, 3 दिए हैं सर, 153 आए हैं आउट ऑफ 300, बॉर्डर लाइन पे पास हैं। और ज़्यादा मार्क्स लेने वाले भी हैं, ये देखो 230 आए हैं यार, 230 आउट ऑफ well I say well four hundred और सर सिक्योरिटी लॉ में सत्तर नंबर आए हैं, तो सैल्यूट्स टू द एफर्ट। प्यार होना चाहिए पढ़ाई से, इतने मार्क्स लेने के लिए ना मोहब्बत होनी चाहिए, इश्क वाला लव। हाँ पढ़ाई से। सिक्योरिटी लॉ में सेवेंटी मार्क्स ऐसे नहीं आते यार, मतलब you really have to love the subject. Company law में 48 और 40s लेने वाले बहुत हैं इस बार। मैंने बोला था ना वो जब एग्जाम भी हुए थे तभी बच्चों की आंखें खुल गई थी इस बार। सर शॉर्टकट में पढ़ाई करके बहुत पछता रहे हैं, शॉर्टकट बुक्स में पढ़ाई करके बहुत पछता रहे हैं, मोहब्बत नहीं की बहुत पछता रहे हैं। सो वो 40-40 लेने वाले बहुत हैं। और वेल, ये देखो 204 पे पास होने वाले भी हैं यार। जो मैं कह रहा था ये मार्कशीट्स ना अलग ही फ्लेवर है। 212 पे पास होने वाले भी हैं जो 212 पे पास हुए हैं। 201 ये होती है ना, देखो बिल्कुल बॉर्डर लाइन पे आ गए, 201 आउट ऑफ 400। बस यहीं पर मेरा सर झुक जाता है। बस मैं कहता हूँ मार्कशीट में ऊपर ऊपर दिख रहा है ना पास, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। You are a super hero, you are a super heroes, you are a super heroine. अगर आपके 200, 201 मार्क्स आए हैं ना एग्जैक्टली, ऐसे समझो आप माउंट एवरेस्ट के ऊपर बैठ, ये वाली जो खुशी होती है ना बिल्कुल बॉर्डर लाइन पे पास होने की, ये तो अलग ही होती है। वो जिसके 240 आए हैं वो इतना खुश फील नहीं करेगा, मैं बता रहा हूँ। 230 वाले की भी हैप्पीनेस होगी, लेकिन 201 वाले की हैप्पीनेस का आप हिसाब किताब नहीं लगा सकते, इतनी ज़्यादा होती है। 201 पे एग्जैक्टली सिक्योरिटी लॉ में 40 और 201 एग्जैक्ट, क्या खुशी है ना यार, एग्जैक्ट 40। मतलब ये नहीं कहूँगा उस बच्चे के पास नॉलेज कम है, हो सकता है नॉलेज उसके पास भी पूरी है, प्रेजेंटेशन नहीं है। कईयों के पास नॉलेज की कमी है, कईयों के पास नॉलेज पूरी है लेकिन प्रेजेंटेशन पूरी नहीं है, इसलिए मार्क्स नहीं आए। और किसी का पेपर किसी ऐसे के हाथ में चला गया जो बहुत स्ट्रिक्ट मार्किंग कर रहा है, पेपर चेकर ऐसा मिल गया जो बहुत स्ट्रिक्ट मार्किंग कर रहा है, तो वो भी होता है। और ये तो आपको मैं बॉर्डर लाइन दिखाई रहा हूँ। तो मेरे लिए तो यार हर मार्कशीट इंपॉर्टेंट है। यहाँ सिक्योरिटी लॉ में 51 है और वैसे 201 है, तो I say every single marksheet. और कितनी दिखाऊं, मतलब बहुत सारी मार्कशीट्स हैं यार जहाँ पर ये देखो, ये है border line exact 200, border line exact 200। मेरा सैल्यूट है यार, मेरा सैल्यूट है। और मैं कहूँगा कि दिल गार्डन गार्डन हो जाता है वेल uh, कि uh, कोई एक बच्चा इस तरीके से भी मार्क्स लेकर निकल रहा है। सो इंस्टीट्यूट ने पास किया है यार, इंस्टीट्यूट ने पास किया है। और हो सकता है जिसको 40 दिए हैं उसके हो सकता है 40 ना बन रहे हो, 39 बन रहे हो, एक नंबर दो नंबर ग्रेस मार्क दिया हो, जैसे कि पहले हम देखते हैं मॉडरेशन में होता है, दैट हैपन्स 150 पे, 150 out of 300 border line pass. हो सकता है कि इंस्टीट्यूट ने कहीं कंपनी लॉ में जहाँ 40 किए हैं वहाँ 38 थे, दो बढ़ाकर 40 किए हों, और हो सकता है 40 ही हों तो भी well that is also there moderation में। कंपनी लॉ में 53, 50 लेने वाले बहुत कम है इस बार, 50 50 प्लस लेने वाले बहुत कम है इस बार।
जो प्रॉब्लम बेस्ड पेपर आया था ना इस बार, गजब का पेपर था और पूरा एनालिसिस मैंने सुनाया था। अगर आप सेम गलती कंपनी लॉ में दोबारा करने वाले हो तो भाई पता नहीं आपके साथ क्या होने वाला है। तो सेम गलती रिपीट नहीं करना। ये देखो 41 भी है कंपनी लॉ में, एस यू बी में 60 और टैक्स में 70। इक्का दुक्का रे, रेयर केस हैं जिनके टैक्स में भी ज़्यादा हैं, नहीं तो ये देखो वेल कम मार्क्स लेने वाले बच्चे भी हैं जिन्होंने मतलब जिनके कई तो टैक्स में भी फेल हुए हैं। इस बार टैक्स का पेपर भी मुश्किल आया था, टैक्स का पेपर भी बच्चे कह रहे थे मुश्किल आया था। तो वेल आई से हर तरीके की मार्कशीट है यार, हर तरीके की मार्कशीट है। और uh, 203 वाले भी देखो आप लाइन लगाकर 203, 203, 203, कंपनी लॉ 44 there, group 1 में भी है, ग्रुप 2 में भी है। ये वो ग्रुप 1 में 203, यहाँ ग्रुप 2 में 203। लेकिन बच्चे पास हुए हैं ना, तो ये दिल छोटा मत करो कि बच्चे पास नहीं हुए। Exact 200 once again. Security law 53, exact 200 over here, and यहाँ सिक्योरिटी लॉ 55, एग्जैक्ट 204। तो कुछ जगह तो लगता है कि भाई, और ये एक दो मार्कशीट्स तो खास हैं। Sapna over here 201 in group 1, 207 in group 2, दोनों ग्रुप इंडिविजुअली पास पास, और टोटल हो गए 408। Professional program, most welcome to the professional program. और, uh, यहाँ देखिए well, uh, Raghav and that is well I से 212 ग्रुप 1 में, 216 ग्रुप 2 में, 428, 428 और, uh, एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम 428 आउट ऑफ 800। तो अगर आपको लग रहा है कि इंस्टीट्यूट ने मार्क्स नहीं दिए हैं तो ऐसा मत सोचो कि इंस्टीट्यूट ने मार्क्स नहीं दिए हैं, दिए हैं यार। अगर आप पेपर में लिख कर आए हो तो मार्क्स मिले हैं। और यहाँ पर अगर मैं ग्रुप 1 की बात कर रहा हूँ तो इस बच्चे ने वेल आई से एक ग्रुप पहले से, मतलब ए-, एक पेपर पहले से एग्जाम था, बाकी वो 3 पेपर में 154 और ग्रुप निकल गया। Well that is how it is happening. तो वो पास हुआ और नीचे दूसरे में नेगेटिव रिजल्ट आया, लग रहा है कि EBCL में अटेम्प्ट नहीं किया होगा तभी इतने कम मार्क्स आए हैं EBCL के अंदर। सो वेल आई से, uh, लेकिन एक ग्रुप निकल गया, एक टांग फंस गई है। खुशी है यार, ये भी अपने तरीके में कि एक खुशी है कि हमारा एक ग्रुप निकल गया। Then 213 marks will, uh, in group 2 and I will say, uh, courtesy CMA paper, courtesy FMSM paper, that is there. और इधर भी मैं कहूँगा कि ग्रुप 2 के अंदर 57 in security law and 205 in total. तो बस ये बता रहा हूँ कि यार, अ, इधर कंपनी लॉ में 57, हाँ नाउ कंपनी लॉ में 57 पूरे इंडिया में बहुत कम बच्चों के आए होंगे, and total is 204 over here in this particular. मैं सिर्फ ये बता रहा था यार, इंस्टीट्यूट ने किया है पास, और जिन बच्चों ने मेहनत की है ना, टीचर्स ने भी मेहनत की है, टीचर ने भी मेहनत की है, बच्चे ने भी मेहनत की है, दोनों ने मेहनत की है, मम्मी पापा ने भी पूरी मेहनत की है, साथ में भाई बहन ने भी पूरी मेहनत की है, दोस्तों ने भी सपोर्ट किया है, हौसला बढ़ाया है, और लगे रहे लगे रहे लगे रहे, डिटर्मिनेशन के साथ लगे रहे। ये रिजल्ट है passion, determination, consistency, hard work, बहुतों की मेहनत, बहुतों का सपोर्ट। सिर्फ एक बच्चे का रिजल्ट नहीं है, बहुत लोगों की मेहनत है इस मार्कशीट के पीछे, बहुत लोगों का सपोर्ट है, तब जाकर ये मार्कशीट बन पाई है।
और उन बहुत सारे लोगों की सपोर्ट के बिना या बहुत सारे लोगों की मेहनत के बिना नहीं बन पाती। इस मार्कशीट तक पहुँचने के लिए बहुत बैकग्राउंड में बहुत लंबी कहानी है, तब जाकर ये पास नज़र आता है आपको मार्कशीट के ऊपर, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और मैं तो बस आप लोगों के लिए विश करूँगा कि आपका भी रिजल्ट आने वाले टाइम में आपको ऐसे पास देखने के लिए मिले। You should be able to get that जब आप दिसंबर में एग्ज़ाम दो। मतलब ये आपको इंस्पायर करने के लिए है, इतनी सारी मार्कशीट्स जो हैं ये आपको इंस्पायर करने के लिए हैं कि भाई आप भी यहाँ तक पहुँचोगे, आप भी यहाँ तक पहुँचोगे। नेगेटिव रिजल्ट्स देखकर घबरा नहीं जाना। और मैं फिर से आपसे एक चीज़ रिक्वेस्ट करूँगा, ज़रूर बताना मुझे, एक चीज़ ज़रूर बताना कि आपका सबसे बड़ा दुश्मन कौन है, वो इज़ द बिगेस्ट. और लिख देना यहाँ पर in the chat over here, आपको क्या लगता है कि आपकी पढ़ाई का और आपकी सक्सेस का सबसे बड़ा दुश्मन कौन है। और एक खूबसूरत मार्कशीट लास्ट में दिखाते दिखाते यहाँ पर 61 इन CMA, 59 in security law, 53 in EBCL, 52 in FSM, total 225। लगता है बच्चे ने चारों पेपर में 70 70 70 70 की तैयारी की थी और टारगेट था 280 लेकर आने 280। ये तभी बनती है मार्कशीट। टारगेट था 70 70 70 70 70 70 एंड टोटल 280, तो जाकर ये मार्क्स आते हैं। अगर आपका टारगेट ही 50 50 50 50 50 है ना चारों पेपर में लेने का, तो 200 नहीं आएँगे मेरे भाई। आपके टारगेट तो ऊपर ही होने चाहिए, तो ये यहाँ तक पहुँच पाते हैं। इसको कहते हैं सब हर तरीके की चीज़ को, सारी पढ़ाई को बैलेंस किया, सारे पेपर्स के साथ इक्वली मोहब्बत की, प्यार किया। और ओल्ड सिलेबस में तो ये ज़रूर है कि चलो सीएमए का पेपर और एफ एम एस एम का पेपर ऑब्जेक्टिव टाइप था, 100 मार्क्स दोनों 100-100 नंबर के ऑब्जेक्टिव थे, और सिक्योरिटी लॉ EBCL दोनों सब्जेक्टिव थे। लेकिन अभी न्यू सिलेबस वालों, तुम सुन लो जो न्यू सिलेबस वाले वीडियो देख रहे हैं कि भाई आने वाले टाइम में तो आपका सी ए एफ एम सब्जेक्टिव होगा 100 नंबर का, तो इतने 61 या 52 लेना उतना आसान नहीं रहेगा सी ए एफ एम के पेपर में इन द न्यू सिलेबस, जब पूरा 100 नंबर का सब्जेक्टिव हो जाएगा। बाकी जो गाइडेंस आप लोगों ने मांगी है वो ज़रूर आपको मिलेगी, इन सब चीज़ों के बारे में बात करूंगा। और इतनी सारी मार्कशीट्स के बारे में बात बताने के बाद ये बोलना चाहता हूँ, इतनी सारी भर भर के मार्कशीट्स आई हैं ना मेरे पास, और इतना प्यार उड़ेला है ना मेरे ऊपर बच्चों ने आज के दिन, मैं मतलब क्या बोलूँ आपको। और यही बोलूँगा, RESULT BOLTA HAI. और यूट्यूब के ऊपर शॉर्टकट में पढ़ाई बहुत हो रही है जो फेल करवाने के लिए काफ़ी है, that is passport of failure. 25% course करवा लो मैराथन के अंदर, या जो भी है 30% कोर्स करवा लो मैराथन के अंदर। और बच्चे जो सोचते हैं बस मैराथन कर लेंगे या सिर्फ यूट्यूब रिवीजन कर लेंगे और पास हो जाएंगे, वो आप अपना एक्सपीरियंस एक बार वो भी शेयर कर देना कि यूट्यूब रिवीजन करने के बाद कितने लोग फेल हुए, कितने लोग पास हुए, और सिर्फ यूट्यूब रिवीजन के सहारे।
या पहले से जहाँ फुल पढ़ाई कर रखी थी और यूट्यूब रिवीजन से थोड़ा सा सपोर्ट लिया तो पास हुए, या फुल पढ़ाई अपने ही दम पर की, फुल रिवीजन भी अपने ही दम पर की और यूट्यूब से सपोर्ट बिल्कुल नहीं लिया। यूट्यूब पे कभी-कभी बीच में सिर्फ टाइम पास के लिए आकर चले जाते थे और सर हम तो अपने ही दम पर पास हुए हैं और अपनी ही पढ़ाई के दम पर पास हुए हैं, तो भी आप इस वीडियो के नीचे ज़रूर बता देना। So whatever questions, whatever points you want to discuss with me, well मेरा व्हाट्सएप नंबर आपके पास है। I am readily available with you people. कुछ बच्चे मिलने के लिए भी आना चाहते हैं, फिजिकली पर्सनली मिलने के लिए भी आना चाहते हैं, उनको भी मैं टाइम बता दूंगा कि कब मिल सकते हैं। फ़ोन पे बात करना चाहते हैं, फर्दर गाइडेंस चाहते हैं, एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम पास हो गया है, प्रोफेशनल प्रोग्राम में आ गए हैं, सर आगे की फर्दर गाइडेंस दे दो प्रोफेशनल प्रोग्राम के लिए। प्रॉपर गाइड ही अच्छा नहीं मिलता सर, मेंटोर ही अच्छा नहीं मिलता, क्या करें? सो वेल आई से, तो मैं वो गाइडेंस भी प्रोवाइड करूंगा आपको प्रोफेशनल प्रोग्राम के लिए। कुछ लोग ट्रेनिंग के लिए गाइडेंस मांग रहे हैं, उनको भी सर एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम पास हो गया तो 21 मंथ्स ट्रेनिंग शुरू करना चाहते हैं, साथ साथ और एग्जाम भी देते रहेंगे, पढ़ाई भी साथ साथ चलती रहेगी, प्रोफेशनल प्रोग्राम की पढ़ाइयाँ भी चलती रहेंगी। अब तो दो ग्रुप हैं सर आने वाले टाइम में, और साथ साथ अपना ट्रेनिंग भी करते रहेंगे और बीच में छुट्टियां लेकर एग्जाम भी देते रहेंगे। तो वो सारी गाइडेंस दूंगा, वेट फॉर दैट। और अभी बस इतना कहूँगा, आज जिनका पॉजिटिव रिजल्ट आया है उस पॉजिटिव एनर्जी को एंजॉय करो और आगे दिसंबर 2023 में अगर आपका एग्जाम है तो उसके लिए यूज़ करो। और जिनकी ट्रेनिंग है, ट्रेनिंग में जाना चाहते हैं, उनको भी ऑल दी वेरी बेस्ट। और जिनका नेगेटिव रिजल्ट आया है, एक दिन दो दिन रोना धोना आपका हक है। मेरे साथ भी होता था, नेगेटिव रिजल्ट आया तो एक दिन दो दिन डाउन फील होता है, then you bounce back and you will just kill the next attempt. फोड़ देना है अब अगला अटेम्प्ट दिसंबर 2023। 110 दिन बहुत होते हैं पढ़ाई करने के लिए और रिवीजन और राइटिंग प्रैक्टिस करने के लिए। तो दिसंबर 2023 मिशन पे लग जाना है। That's my advice to all of you. Thank you so much. जय माता दी और जल्दी मिलते हैं।